Class eleventh example 5.6 see figure 5.8 अब हमें फिगर दी हुई है 5.8 तो अब ध्यान रखिए एग्जाम में आपके पास यही फिगर गिवन होगी। इसमें क्या दिया है? A mass of six K G is suspended by a rope of length two metre from the ceiling अब यहाँ पे हमें क्या कहा गया है कि मेरे पास सिक्स के जी मास है, वो सीलिंग से लटकाया गया है दो मीटर लंबी रस्सी से। A force of 50 newton in the horizontal direction is applied at the mid point P of the rope. तो अब मिड पॉइंट मतलब वन मीटर पे रोप को हमने हॉरिजॉन्टली, तो डायग्राम के अकॉर्डिंग है ना, राइट हैंड साइड हमने फोर्स लगा दी 50 न्यूटन एज शोन। नेक्स्ट हमें फाइंड क्या करना है, what is the angle of the rope makes with the vertical in equilibrium. अब कहा गया है कि अगर हम यहाँ पे कंसिडर कर लें कि जो मेरा पॉइंट पी है वो इक्विलिब्रियम में है, तो उसके कारण जो मेरा सीलिंग के साथ एंगल बन रहा है, है ना, तो वो कितना है, तो हमें क्या फाइंड करना है, थीटा। तो यहाँ पे उसने सिंप्लिसिटी के लिए कह दिया take g equal to ten metre per second square, neglect the mass of rope. Start करते हैं। जैसे ही अब इस वेट के कारण मेरे पास नीचे की फोर्स कितनी लगेगी, तो के जी है, तो आप देखिए मेरे पास फोर्स होती है वो किसकी होती है, मास इनटू एक्सेलरेशन। तो मास मेरे पास क्या था सिक्स, तो एक्सेलरेशन की वैल्यू टेन लेने को कहा गया, तो सिक्स इंटू टेन। अब मेरे पास फोर्स डाउनवर्ड कितनी आ गई ड्यू टू मास सिक्सटी न्यूटन। तो यहाँ पे एक और कंसेप्ट कर लेते हैं, साथ में आपको मास और वेट के बीच में डिफरेंस बता देता हूँ। जब भी हम मार्केट से कुछ लेने जाते हैं, फॉर एग्जांपल हम कहते हैं कि हमें पाँच किलो चीनी लेने जाना है, है ना, तो हम कहते हैं कि पाँच किलो चीनी दे दो भाई, तो वो एक्चुअल में हम मांग क्या रहे हैं, पाँच न्यूटन शुगर। तो यहाँ पे अब मैं फ्री बॉडी डायग्राम्स बनाऊंगा लाइक बी और सी। तो ये पहले कह दिया कि आपको ये क्वेश्चन में नहीं होगी, ये आपको खुद पे ध्यान से बनानी होगी। अब देखते हैं कि जो मेरा पॉइंट पी है उस पर कितनी फोर्सेस लग रही हैं। तो पॉइंट पी पे मेरे पास एक टी टू फोर्स लग रही है, एक फिफ्टी न्यूटन की टू वर्ड राइट लग रही है, और एक टी वन फोर्स लग रही है थ्रू एन एंगल, है ना, थीटा, अगर हम सीलिंग की बात करें तो। तो मेरे पास पॉइंट पी पे तीन फोर्सेस लग रही हैं। तो एक फोर्स तो जो हॉरिजॉन्टल लग रही है फिफ्टी, वो तो मुझे मालूम है। अब मुझे टी टू फाइंड करनी है, टी टू कितनी है, तो मैं वेट की फ्री बॉडी डायग्राम बना दूंगा यहाँ पे। तो नीचे की तरफ सिक्सटी लग रहा है, तो अगर ये वेट वहीं पे स्टेबल है, वहीं पे है, इक्विलिब्रियम में, तो मेरा टी टू की वैल्यू भी मेरे पास सिक्सटी आ जाएगी, ठीक है, सिक्सटी न्यूटन। तो यहाँ से हमने टी टू की वैल्यू फाइंड कर ली कि सिक्सटी न्यूटन आ रही है। अब जैसे हमने कहा था कि मेरा पी पॉइंट इक्विलिब्रियम में है, क्लियर, तो अब आप पी पॉइंट की तरफ देखिए, जैसे टी टू और टी वन, और टी वन और टी टू मेरे पास अब वर्टिकल कंपोनेंट्स में शो हो रहे हैं, और जैसे फिफ्टी न्यूटन ये मुझे हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट में शो हो रही है। सो, अगर P is under equilibrium है और वर्टिकल कंपोनेंट वर्टिकल कंपोनेंट को कैंसिल कर देगा, ठीक है, जब आप कह सकते हैं कि इक्वल भी होंगे, मेरा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट के इक्वल, वर्टिकल कंपोनेंट वर्टिकल कंपोनेंट के इक्वल। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं फाइंड करना। तो आप इस डायग्राम को देखिए, अगर यहाँ से मैं परपेंडिकुलर ड्रा कर लूँ इसे, तो इसे नाम दे लेता हूँ मैं ओ पॉइंट को और इसे। अब यहाँ पे आप ट्रायंगल देखिए, P O A, ठीक है। सो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ in right angle triangle P O A की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ। तो मुझे मालूम है कि थीटा के सामने ऑपोजिट मेरे पास क्या आ जाएगा, परपेंडिकुलर, ये 90 है तो ये बेस और ये बच गया मेरे पास सब हाइपोटेन्यूज। क्लियर। तो वर्टिकल कंपोनेंट को मैंने वर्टिकल कंपोनेंट की इक्वल रखना है। तो मेरे कहने का मतलब क्या है, मैं यहाँ चाह रहा हूँ माई ओ पी है ना, यहाँ पे मैं कहने का चाह रहा हूँ जो मेरी ओ पी है वो मेरे टी टू के इक्वल है। तो अब मुझे ओ पी फाइंड करना है। सो ओ पी फाइंड करने के लिए मैं क्या यूज़ कर सकता हूँ, लाइक जैसे रिलेशन हम यूज़ करते हैं, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल, सोना चांदी तोल, ठीक है। तो मुझे बेस फाइंड करना है, पता क्या है, हाइपोटेन्यूज टी वन दिया हुआ है, ठीक है, पी ए की वैल्यू टी वन हमें गिवन है। सो, हम यहाँ पे यूज़ करेंगे कॉस, तो एंगल कितना theta, so cos theta is equal to base, अब हमारा कितना आ गया O P, so O P upon hypotenuse P A, और यहाँ पे सीधी वैल्यू मैं कर देता हूँ टी वन। तो my O P comes out T one cos theta. तो ये मेरे पास इक्वेशन आ गई ओ पी की टी वन कॉस थीटा। जैसे अब हमने कहा था कि ये वर्टिकल कंपोनेंट है वो एक दूसरे के इक्वल होंगे, और ये आप कह सकते हैं इन अदर वर्ड्स कि वो एक दूसरे को कैंसिल आउट करते रहेंगे। My T one cos theta किसके इक्वल आ जाएगा, टी टू के। सो टी टू की वैल्यू हमने निकाल ली थी सिक्सटी, तो हम कह सकते हैं my T one cos theta is equal to sixty newton. तो this is my equation number one. तो ये मेरे पास आ जाएगी इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। अब क्योंकि मेरे वर्टिकल कंपोनेंट्स रिजॉल्व हो चुके हैं, अब मैं हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट की बात करता हूँ। तो लाइक देखिए है ना, अगर यहाँ से मैं इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर लूँ और यहाँ से मैं ड्रॉप कर दूँ 90 का एंगल ऑन, ठीक है। लेट इस पॉइंट को हम नाम दे लेते हैं बी, पी बी। तो हमें मालूम है ये टोटल एंगल 90 का होता है, तो ये एंगल कितना बचा 90 माइनस थीटा, ठीक है, this angle. तो अब सेम हमें मालूम है इसके 90 माइनस थीटा के ऑपोजिट यहाँ पे परपेंडिकुलर आ जाएगा। अब इन ट्रायंगल बात कर लेते हैं हम, इन राइट एंगल ट्रायंगल बात कर लेते हैं पी ए बी की। तो यहाँ पे हम पी ए बी की बात कर रहे हैं। सो यहाँ पे मेरे पास रेफरेंस एंगल अब क्या बन गया 90 माइनस थीटा। तो सेम हमें ये परपेंडिकुलर था तो ये दोनों के बीच में बन जाएगा बेस, ठीक है। सो इसे मैं सर्कल में लिख लेता हूँ, सर्कल का मतलब बेस। तो ये मेरे पास हाइपोटेन्यूज ही रह गया। सो सेम हमें क्या फाइंड करना था, बेस। तो सेम यहाँ से अब देखते हैं कि मेरा रेफरेंस एंगल 90 माइनस थीटा है, तो सेम मुझे अब बेस फाइंड करना है। तो अब रेफरेंस एंगल मेरा कितना है 90 माइनस थीटा, तो सेम वही रिलेशन जो हमने पहले यूज़ किया था कॉस, अब रेफरेंस एंगल 90 माइनस थीटा हमारा किसके इक्वल होगा बेस, बेस मतलब बीपी अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो हाइपोटेन्यूज हमारे पास T one. Cos 90 minus theta हमें मालूम है साइन थीटा के इक्वल होता है, हमने टेंथ में ये किया हुआ है, is equal to P B upon T one. हमें पी बी निकालना है, so my P B is equal to T one sine theta. तो ये मेरे पास आ जाएगा मेरा horizontal component. Now हमने कहा था कि जैसे पी पॉइंट इक्विलिब्रियम में है तो मेरा horizontal component equal to horizontal component होगा। सो मैं कैसे कहता हूँ T one sine theta is equal to fifty newton. तो ये मेरे पास इक्वेशन नंबर आ गई टू, ठीक है। सो अब मुझे फाइंड ये करना है एंगल, तो मुझे मालूम है साइन ओवर कॉस टेन के इक्वल होता है, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा इक्वेशन टू को डिवाइडेड बाय इक्वेशन वन, क्योंकि मुझे साइन ओवर कॉस चाहिए। सो इक्वेशन टू मेरे पास क्या है, T one sine theta is equal to fifty newton over divide करना है इसे, तो यहाँ पे T one cos theta is equal to sixty newton. So newton से न्यूटन कैंसिल हो गया यूनिट, सो टी वन से टी वन कैंसिल हो गया। सो साइन ओवर कॉस मेरे पास कितना आ जाएगा, tan theta is equal to, अब जीरो से जीरो भी कैंसिल हो जाएगी, five over six. So my tan theta is equal to zero point eight three three three. So अब मुझे निकालना है थीटा, तो यहाँ से हम tan थीटा का टेबल देख लेंगे। So my theta comes out to be forty degree. So this is our answer.